नमस्कार, हमने पिछले वीडियो में नई सिक्षा नीती 2020 के परिचय को समझा है आज हम समझने वाले हैं भाग एक स्कूल सिक्षा से सम्बंधित जो है यह नीती वर्तमान की 10 धन 2 वाली स्कूल व्यवस्था से 3 से 18 वर्स के सभी बच्चों के लिए पाठचरिया और सिक्षन सास्त्री आधार पर 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 की एक नई व्यवस्था में पुनर गठित करने की बात करती है जैसा की यहां दी गई आकरती में हम समझते हैं पिछला हमारा अकादमिक धाचा था जिसमें हम 1 से 10 तक की सिक्षा और फिर उसको 10 प्लस 2 की सिक्षा मतलब यह सिक्षा 6 साल से 18 साल के बच्चों के लिए होती थी लेकिन अब जो हमारी नई सिक्षा निती है यहां पर सुरू के 3 वर्स का बच्चा प्रवेश कर जाएगा यहां कहलाएगा आंगनवाडी, प्री स्कूल या बालवाटी का तो इसमें 3 साल से लेकर 6 साल तक बच्चा अध्यान करेगा 6 साल से लेकर 8 साल तक जो 2 वर्स होंगे वो कक्चा 1 और कक्चा 2 के होंगे तो यहां पूरा स्टेज कहलाएगा फाउंडेशनल स्टेज दूसरे स्टेज होगी 3 वर्स की जो की 8 से 11 वर्स तक होगी और इसमें बच्चा कक्चा 3 से 5 का अध्यान करेगा यहां होगा प्रिपरेटरी स्टेज इसके बाद तीसरी स्टेज होगी 26 से 8 वी कक्चा की स्टेज जिसमें बच्चा 11 वर्स की उम्र से 14 वर्स की उम्र तक अध्यान करेगा यहां होगी मिडिल स्टेज और अंतिम स्टेज होगी सेकेंडरी स्टेज जो कि 4 वर्सकी होगी कक्षा 9 से लेकर 12 तक बच्चा इस कक्षा में अध्यन करेगा तो चलिए आगे बढ़ते हैं वर्तमान में 3 से 6 वर्सकी उम्र के बच्चे 10 प्लस 2 वाले धाचे में सामिल नहीं थे लेकिन अब जो नया धाचा है वह है 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 इसमें बच्चा 3 वर्सकी उम्र से ही हमारे विद्याले में प्रवेश कर जाएगा तो पहला जो इसका अध्याय है उसका अध्यन करते हैं प्रारंबिक बाले वस्ता देखभाल और सिख्चा शीखने की नीव जो की तीन वर्स से बच्चा हमारे पास आएगा तो उसके लिए क्या है क्या नया है इस नवीन सिक्षा नीती में तो बच्चों के मस्तिस्क का 85% विकास 6 वर्स के अवस्था से पूर्व ही हो जाता है गुणवत्ता पूर्ण प्रारंबिक बालेवस्था देखभाल और सिक्षा उपलब्द नहीं है तो प्रारंबिक बालेवस्था विकास देख भाल के लिए गुणवत्ता पूर्ण सिक्षा के सारवजनिक प्रावधान को जल्द से जल्द निश्चे ही वर्स 2030 के पूर्व उपलब्द किया जाना चाहिए ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि पहली कक्षा में प्रिवेश पाने वाले सभी बच्चे स्कूली सिक्षा के लिए पूरी तरह तैयार हैं इसमें 1.2 को देखते हैं ECCE याने Early Childhood Care and Education में मुख्य रूप से लचिली, बहु आयामी, बहु इस्तरी, खेल आधारित, गति विधी, आधारित और खोज आधारित सिक्षा को सामिल किया गया है तो ECCE का समग्रो देश बच्चों का सारिरिक, भौतिक विकास, संग्यानात्मक विकास, समाज समवेदात्मक नैतिक विकास, सांस्कृतिक विकास, समवाद के लिए प्रारंबिक भासा, साक्षर्ता और संख्यात्मक ज्यान के विकास में अधिक्तम परिणामों को प्राप् करना है 1.3 में कहा गया है कि NCERT द्वारा आठ वर्स की आयूत के सभी बच्चों के लिए दो भागों में प्रारंभिक बाल्यावस्था सिक्षा के लिए एक उतकरष्ट पाठेक्रम और सेक्षने के धाचा विक्सित किया जाएगा अर्थात 0 से 3 वर्स के बच्चों के लिए एक सब फ्रेमवर्क और 3 से 8 साल के लिए एक अन्य सब फ्रेमवर्क का विकास किया जाएगा चलिए अब आगे बढ़ते हैं 1.4 में कहते हैं कि पिछडे जिलों और उन छेत्रों पर विसेश ध्यान और प्रात्मिक्ता देनी होगी जो सामाजिक और आर्थिक रूप से प्रारम्विक बाल्यावस्ता 1.5 में हम बात करते हैं कि प्रतेक आंगनवाडी में सम्रद सिक्षा के वातावरान के साथ अच्छी तरह से डिजाइन किया हुआ हवादार बाल सुलब और निर्मित भवन होगा आंगनवाडी केंद्रों में बच्चे गतिविदी से भरे पर प्रात्मिक स्कूलों में संक्रमण को सुचारू बनाया जा सके कि बच्चा वहाँ पढ़ने के लिए तैयार हो सके 1.6 में है कि यहाँ परिकलपना की गई है कि 5 वर्स की आयू से पहले हर बच्चा एक प्रारम्विक कक्षा या बालवाटी का में इस्थानांतरित हो सभी का प्रवेश निश्चित किया जाएगा 1.7 कहता है कि ECCE सिक्षकों के सुरवाति कैडर को तैयार करने के लिए आंगनवाडी कारेकरताओं या कारेकत्रियों सिक्षकों को NCRT द्वारा विक्सित पाठकरम सिक्षन सास्त्री फ्रेमवर्क के अनुसार एक व्यवस्थित तरीके से प्रशिक्षन दिया जाएगा सभी का प्रशिक्षन अनिवारे होगा 10 प्लस 2 और उससे अधिक योग्यता वाली आंगनवाडी कारेकरता सिक्षक को ECCE में 6 महिने का प्रमाणपत्र कारेकरम कराया जाएगा यदि जो पहले से 10 प्लस 2 पास हैं और कम सेक्षन की यो प्रणबद तरीके से आदिवाशी बहुल छेत्रों को आश्रम सालाओं में भी सुरू किया जाएगा 1.9 कहता है कि इसकूली सिक्षा में प्रारंबिक बाल्यावस्था देखभाल और सिक्षा के सुचारू एकी कराण एवं सतत मार्ग दर्शन के लिए एक विसेस संयुक्त कारेबल या टास्क फोर्स का गठन किया जाएगा 0.2 में आते हैं बुनियादी साक्षर्ता एवं संख्या ग्यान सीखने के लिए एक तातकालिक आवश्यक्ता और पूर्वशर्थ तो क्या है यह 0.2, 0.1 देखते हैं वर्तमान में प्रात्मिक विद्याले में बड़ी संख ग्यान भी नहीं सीखा है अर्थात ऐसे बच्चे की सामान्य लेख को पढ़ने समझने और अंकों के साथ बुनियादी जोड और घटाव करने की चमता भी नहीं होती तो 1.2 में बताया गया है कि प्रतेक्षात्र को कक्षा 3 तक मूल भूत साक्षर्ता और संख्या ग्यान को आवश्यक रूप से प्राप्त करना सामिल किया गया है इस नहीं सिक्षानीती में कि क्लास 3 तक वो सीख ही जाए सिक्षा प्रणाली की सर्वोच प्रात्मिकता 2025 तक प्रात्मिक विद्याले में सार्वभौमिक मूल भूत साक्षर्ता और संख्या ग्यान प्राप्त करना अब 2.3 में बुला गया है कि सर्वप्रथम सिक्षकों के रिक्त पदों को जल्द से जल्द और समय बद तरीके से भरा जाएगा विसेश रूप से वन्चित छेत्रों और उन छेत्रों में जहां सिक्षक बच्चों का अनुपात दर ज्यादा हो यानि ज्यादा बच्चों के लिए कम सिक्षक हो या जहां साक्षर्ता की दर निम्न हो वहां इस्थानी सिक्षक या इस्थानी भासा से परिचित सिक्षकों को न्यूक्त करने पर विसेश ध्यान दिया जाना चाहिए यह सुनिश्चित किया जाएगा कि प्रतेक स्कूल में सिक्छक विद्यारतियों का अनुपात PTR 330, Ratio 1, 30 अनुपात 1 से कम हो और सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित बच्चों की अधिकता वाले छेत्रों के स्कूलों में सिक्छक विद्यारति का अनुपात 25 अनुपात 1 से कम हो कक्छा इस्तर से नीचे के बच्चों को मूलभूत साक्षर्त और संख्या ग्यान सिखाने के उदेशिशे सिक्छकों को सतत व्यवसाइक विकास CPD के साथ संबलित उत्साहिद और प्रिशिक्चित किया जाएगा 2.4 है पाठचरियास में बुनियादी साक्षर्ता और संख्या ग्यान पर अतिरिक्त ध्यान दिया जाएगा अब ये नई स्थिती है कि बुनियादी साक्षर्ता अच्छी मिल पाए इसलिए अतिरिक्त ध्यान दिया जाएगा 2.5 कहता है वरतमान समय में ECCE की सभी तक पहुँच नहीं होने के कारण बच्चों का एक बड़ा हिस्सा प्रथम कक्षा में प्रवेश पाने के कुछ ही हपतों बाद अपने सहपाठियों से पिछड जाता है इसलिए NCERT और SCERT के द्वारा कक्षा एक के विद्यारतियों के लिए अल्पकालीन तीन महिने का प्ले आधारित स्कूल तैयारी मॉड्यूल बनाया जाएगा 2.6 है The Digital Infrastructure for Knowledge Sharing याने दिख्षा पर बुनियादी साक्षर्ता और संख्या ग्यान पर उच्चतर गुनवत्ता वाले संसाधनों का एक राष्ट्री भंडार उपलब्द कराया जाएगा जैसे कि हमारे बच्चे अभी भी ऑनलाइन दिख्षा के माध्यम से अध्यान करते हैं हमारी ट्रेनिंग दिख्षा एप के माध्यम से होती है फिर 2.7 है वरतमान में बड़े पैमाने पर बच्चे नहीं सीख रहे हैं या एक बड़ा संकट है सभी के लिए साक्षर्ता और संक्या ग्यान प्राप्त करने के इस महत्वपूर मिशन में सिक्षकों का सहयोग करने के लिए सभी व्यवहरिक तरीकों का पता लगाया जाएगा 2.8 सभी भारती और स्थानी भासाओं में दिल्चजब और प्रेणा दायक बालसाहित और सभी इस्तर के विद्यारतियों के लिए स्कूल और स्थानी पुस्तक कालायों में बड़ी मात्रा में पुस्तके उपलब्द कराई जाएगी पुस्तकों की भी उत्तम व्यवस्ताएं रहेंगी तीसरे चेप्टर पर आते हैं ड्राप आउट बच्चों की संख्या कम करना और सभी इस तरों पर सिक्षा की सार्वभामिक पहुँच सुनिश्चित करना तो स्कूली सिक्षा के प्रात्मिक लक्षों में हमें यह सुनिश्चित करना है कि बच्चों का स्कूल में नामंकन हो और उन्हें नियमित रूप से विद्याले भेजा जाए सर्वशिक्षा अभियान और सिक्षा का अधिकार अधिनियम जैसी पहल के माध्यम से भारत ने हाल के वर्सों में प्रात्मिक सिक्षा में लगवक सभी बच्चों का नामंकन प्राप्त करने में उलेखनी प्रगती की है 2030 तक प्री स्कूल से माध्यमिक इस्तर में 100% सकल नामंकन अनुपात प्राप्त करने के लक्ष के साथ आगे बढ़ना होगा और भविश्य के चात्रों का ड्राप आउट दर भी कम करना होगा 3.2 कहता है कि दो पहल की जाएंगी कौन कौन सी पहला प्रभावी और परियाप्त बुनियादी धाचा प्रदान करता है ताकि सभी चात्रों को उसके माध्यम से प्री प्राइमरी स्कूल से कक्षा बारिवी तक सभी इस्तरों पर सुरक्षित और आकरसक इस्कूली सिक्षा फ्राप्त हो सके दूसरा यहा है कि स्कूलों में सभी बच्चों की सहवागिता सुनिश्चित हो उसके लिए बहुत ध्यान से सभी विद्यारतियों की ट्रेकिंग करनी होगी साथ-साथ उनके सीखने के इस्तर पर भी नजर रखनी होगी 3.4 कहता है जब एक बार विद्याले का अव शनरचनात्मक ढाचा और बच्चों की भागिदारी सुनिश्चित हो जाए तो कक्षा की गुणवत्ता को सुनिश्चित करने के लिए काम करना होगा और चात्रों को कक्षा से जोड़े रखना एक महत्वण काम होगा 3.5 है सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित समुहों पर विशेश जोर देते हुए सभी छात्रों को सीखने में मदद करने के लिए इसकूली सिक्षा के दायरे को व्यापक बनाना होगा 3.6 है सरकारों और गेर सरकारी संस्थाओं के लिए विध्याले के निर्माण को सरल करने के लिए संस्कूली भूगोल और सामाजिक संरचना के आधार पर इस्थाने विविधताओं को प्रोथशाहित करने और सिक्षा के वेकल्पिक मॉडल बनाने के अनुमती देने के भूत्पूर विद्ध्यारतियों और समुदाय से स्वयम से भी प्रयाशों को प्रोधसाहित किया जाएगा। इस उद्देश की पूर्ती के लिए साक्षर स्वयम सेवकों, सेवा निवरत वैज्ञानिकों, सरकारी अर्धसास की कर्मचारियों, भूत्पूर विद्ध्यारतियों और सिक्षा विद्धों का एक डेटाबेस तैयार किया जाएगा। चौथा चैप्टर है, इसकूलों में पाठिक्रम और सिक्षन सास्त्र को पुनरगठित करना। 4.2 है, फाउंडेशनल स्टेज में पाँच वर्सी लचीले, बहु इस्तरी खेल, गतिविद्याधारित अध्यन और ECCE के पाठिक्रम और सिक्षन सास्त्र सामिल होंगे। पुस्तक आधारित सिक्षन को भी सामिल किया जाएगा। Middle stage में भी तीन वर्स की सिक्षा होगी और इसमें विशे विशेसग्य सिक्षकों द्वारा विशे की अमूर्त अधारनाव पर काम सुरू किया जाएगा। के लिए विद्यारतियों की परियाप्त तैयारी हो चुकी होगी क्योंकि यहां तक पहुंचे तक विद्यारती सीखने के लिए परियाप्त तैयार हो चुका होगा। स्कूल या सेकेंडरी स्टेज में चार साल के बहुविश्यक अध्यन सामिल होंगे जो इस स्टेज के विशे उन्मुख, सिक्षा क्रमिक और सिक्षन सास्त्री सैली पर आधारित होंगे। विशेश रूप से यदि किसी की इक्षा हो तो ग्रेड 10 के बाद व्यवसाई किया किसी विशेशग्यता प्राप्त स्कूल में ग्रेड 11-12 में अन्य कोर्स के चुनाओ के विकल्प लगातार विद्यारतियों के लिए बने रहेंगे। 4.4 कहता है सिक्षा का उदेश केवल संग्यानात्मक समक्चना होकर चरित्र निर्माण और 21 सताब्दी के लिए कौशल से सुसर्जित करना है यानि केवल संग्यानात्मक शक्षमता नहीं हमें चरित्र निर्माण करना भी उन्हें सिखाना है 4.5 है अनिवारे अधिकमा आलोचनात्मक चिंतन को बढ़ाने के लिए पाठिकरम की विशेवस्तु को कम करना कैसे पाठिकरम की विशेवस्तु को प्रतेख विशे में कम करके इसे बेहद बुनिआदी चीजों पर किंद्रित किया जायेगा ताकि आलोचनात्मक चिंतन और समग्र खोज आधारित चर्चा आधारित और विसले सनात्मक आधारित अधिगम पर जरूरी ध्यान दिया जा सके। एक मानक सिक्षण सास्त्र के आधार पर देखा जाएगा। प्रक्रियाओं में उप्योग किया जाएगा ताकि परस्पर सहयोग, स्वतह पहल करना, स्वयम निर्देशित होकर कारे करना, स्वा अनुसासन, टीम भावना, जिम्मेदार, जिम्मेदारी नागरिक्ता, आधी जैसे कौशल विक्सित करने में सहता हो सके। कोर्स चुनाव के विकल्पों में लचीलेपन के माध्यम से चात्रों को शशक्त बनाना। कैसे, 4.9 है, विद्यारतियों को विस्यस रूप से माध्यमिक विद्याले में अध्यन करने के लिए अधिक लचीलापन और विश्यों के चुनाव के विकल्प दिये जाएंगे। साल दर साल समगर विकास और विश्यों और पाठे क्रमों के विस्तरत चुनाव विकल्पों का होना माध्यमिक विद्याले सिक्छा की नई विशिस्ट विशिस्ता होगी। 4.10 है राजियों को कलाविज्यान मानवी की भासा खेल और व्यवसाइक विश्यों सहित व्यापक स्रेणी के विश्यों के अधिक से अधिक लचिलेपन और अनंद के इन उदेश्यों को प्राप्त करने के लिए अनुभव तरीकों पर ध्यान देना होगा। बहु भाषावाद और भासा की सक्ती 4.11 देखते हैं यहां सर्वविदित है कि छोटे बच्चे अपनी घर की भासा मात्र भासा में सार्थक अवधारनाओं को अधिक तेजी से सीखते और समझ लेते हैं। जहां तक संभा हो कम से कम ग्रेट 5 तक लेकिन बहतर होगा कि यहां ग्रेट 8 और उसके आगे तक भी हो सिक्षा का माध्यम, घर की भासा, मात्र भासा, इस्थानी भासा या छेत्री भासा हो। 4.12 है जैसा की अनुसंधान इस पस्ट रूप से दिखते हैं कि बच्चे 2 और 8 वर्स की आईू के बीच बहुत जल्दी भासा सीखते हैं। और बहु भासिकता से इस उम्र में विद्यारतियों को बहुत अधिक संग्यानात्मक लाब होता है। ग्रेट 3 और आगे की कक्छाओं में अन्य भासाओं में पढ़ने और लिखने के लिए कौशल विक्सित किये जाएंगे। 4.13 है राष्ट्री एकता को बढ़ावा देने की जरूरत का दिहान में रखते हुए त्री भासा फार्मूला को लागु किया जाना जरूरी होगा। हलाकि तीन भासा के इस फार्मूले में काफी लचीलापन रखा जाएगा। और किसी भी राज्य पर कोई भासा थोपी नहीं जाएगी। 4.14 है इस संबंद में उच्चतर गुनवत्ता वाले विज्ञान और गडित में द्वी भासी पाठे पुस्तकों और सिक्षन अधिगम सामागरी को तैयार करने के सभी प्रियास किये जाएंगे। ताकि विद्यारती दोनों विश्यों पर सोचने और बोलने के लिए अपने घर की भासा, मात्र भासा और अंग्रेजी दोनों में सक्षम हो सके। 4.15 है जैसा कि दुनिया भर के कई विक्सित देशों में यह देखने को मिलता है कि अपनी भासा, संस्कृती और परंपराओं में सिक्षित होना कोई बाधा नहीं है बलकि वास्तों में सेक्षिक, सामाजिक और तकनी की प्रगति के लिए इसका बहुत बड़ा लाभ होता है 4.16 है यह भी जानेंगे कि कौन से भोगलिक छेतर में कौन सी भासाएं बोलते हैं गतिविधी से उन्हें भारत की एकता और सुन्दर संस्कृतिक विराशत और विविदता दोनों का एहसास होगा और अपने पूरे जीवन भरवे भारत के अन्य हिस्सों के लोगों से घुलने मिलने में सहज महसूस करेंगे 4.17 है संस्कृत को त्री भासा के मुख्यधारा विकल्प के साथ इस्कूल और उचतर सिक्षा के सभी इस्तरों पर चात्रों के लिए एक महत्वपूर्ण सम्रद विकल्प के रूप में पेस किया जाएगा संस्कृत भासा को अधिक महत्व दिया जाएगा 4.18 है स्कूलों में भी व्यापक रूप से चात्रों के लिए विकल्प के रूप में संभावता है आनुभावनात्मक और अनुभाव एप्रोच के माध्यम से उपलब्द होंगे ताकि यह सुनिष्चित किया जा सके कि यह भासा और साहित जीवित और जीवन्त है सभी भारती भाषाओं को सम्रध मौखिक और लिखित साहित सांस्कृतिक परमपराओं और ज्ञान को अपने में संजोय हुए है के लिए भी इसी प्रकार के प्रयास किये जाएंगे 4.20 है भारती भासाओं और अंग्रेजी में उच्चितर गुणवत्ता वाले कोर्स के अलावा विदेसी भासाएं उपलब्ध कराई जाएंगी ताकि विद्यारती विश्व सांस्कृतिक के बारे में जाने और अपनी रूचियां और आकांच्चाओं के अनुसार अपने वैश्विक ज्यान को और दुनिया भर में घूमने फिरने को सहस्ता से बढ़ा सके 4.21 है सभी भासाओं के सिक्षण को नवीन और अनुभवनात्मक विधियों के माद्यम से समरत किया जाएगा 4.22 है भारती साइन लेंग्वेज को देश भर में मानविक्रत किया जाएगा और राष्ट्री और राज पाठेक्रम समगरी विक्सित की जाएगी जो बधिर विध्यारतियों द्वारा उपियोग की जाएगी जहां संभव और प्रासंगिक हो वहां इस्थानी सांकेतिक भासाओं का सम्मान किया जाएगा और उन्हें भी सिखाया जाएगा 4.23 है हलाकि विध्यारतियों को अपने विक्तिकत पाठेक्रम को चुन्ने में बड़ी मात्रा में लचिले विकल्प मिलने चाहिए लेकिन आज की तेजी से बदलती दुनिया में सभी विध्यारतियों को एक अच्छे सफल अनुभव, अनुकूलनी और उत्पादक विक्ति बनने के लिए कुछ विश्यों, कौसलों और चमताओं को सीखने भी जरूरी है 4.224 कहता है प्रासंगिक चर्णों में समसामिक विश्यों जैसे Artificial Intelligence, Design Thinking, Holistic Health, Organic Living, पर्यावरन सिख्छा, वैश्विक नागरिक्ता सिख्छा, आधी जैसे समसामईक विश्यों की सुरुवात सहित सभी स्तर पर छात्रों में इन विभिन महत्पूर्ण कौसलों को विक्सित करने हितु समिचित सिक्षा क्रमिक और सिक्षन सास्त्री कदम उठाए जाएंगे 4.25 है गणित और कॉंप्यूटेशनल सोच को विभिन प्रकार के अनुभव तरीकी के माध्यम से फाउंडेशनल इस तर से सुरू करके इस स्कूल की पूरी अवधी के दौरान विभिन तरीके जिन में पहलियां और गेम का नियमित उप्योग सामिल है जो गणिती सोच को अधिक आनंददाई और आकरशक बनाते हैं के माध्यम से सिखाने पर जोर दिया जाएगा मिडल स्कूल पर कोडिंग संबंदी गती विधियां सुरू की जाएंगी मिडल स्कूल से ही हम बच्चों को एप आदी बनाने की कोडिंग तकनीक सिखाएंगी 4.26 है कक्षा 6 से 8 में पढ़ने के दौरान सभी विध्यारती एक दस दिन के बस्ता रहित पीरियड में भाग लेंगे जब इस्थानी व्यवसाईक विशेशग्यों जैसे बढ़ई, माली, कुमार, कलाकार आदी के साथ प्रिशुक्चु के रूप में काम करेंगे इसी तर्ज पर कक्षा 6 से 12 तक छुट्टियों के दौरान भी विभिन व्यवसाईक विशेश समझने के लिए औसर उपलब्ध कराये जा सकेंगे ओनलाइन माध्यम से में भी व्यवसाईक कोर्स उपलब्ध कराये जा सकते हैं 4.27 है मस्ती और स्वदेशी खेलों के माध्यम से विभिन टॉपिक्स और विश्यों को सीखने के लिए इस्कूलों में प्रतियोगिताएं आयोजित की जा सकती हैं पूरे इस्कूल पाठेकरम के दोराल विज्यान और अन्य छेत्रों में प्राचीन और आधुनिक भारत के प्रेणा दायक वेक्तियों पर वीडियो वरत चित्र दिखाए जाएंगे 4.28 है विद्यारतियों को कम उम्र में सही को करने के महत्व को सिखाया जाएगा और नैतिक निरने लेने के लिए एक तारकिक ढाचा दिया जाएगा 4.29 है फाउंडेशनल इस्तर से सुरू करके बाकी सभी इस्तरों तक पाठेचरिया और सिक्षन सास्तर को एक मजबूत भारती और इस्थानी संदर्ब देने की द्रश्टी से पुनरगठित किया जाएगा इसके अंतरगत संस्कृती, परंपराय, विरासत, रीती, रिवाज, भासादर्शन, भूगोल, प्राचीन और समकालीन ज्यान, सामाजिक और विज्ञानिक आवशक्ताय सीखने के स्वधेशी और पारंपरिक तरीके आदी सभी पक्ष सामिल होंगे स्कूल सिक्चा के लिए राष्ट्री पाठचरिया रूप रेखा तो 4.30 है स्कूल सिक्चा के लिए एक नया और व्यापक राष्ट्री पाठचरिया रूप रेखा NCFSE 2021, NCRT द्वारा राष्टी सिक्षनीती 2020 के सिध्धानतों अग्रणी पाठी चरिया आवशक्ताओं के आधार पर तथा राज सरकारों, मंत्रा लयों, केंदर सरकार के संबंधित, विभागों और अन्य विशेशग्य, निकायों सहित सभी हित धारकों के साथ परामर्ष करक के तैयार किया जाएगा, इस्थानी विशेवस्तु और आश्वाद के साथ रास्ट्री पाठ्थे पुस्तकें, इस्कूली पाठ्थे क्रम के बोज में कमी और बढ़ हुए लचिले पन और रटकर सीखने की बजाए, रचनावादी तरीके से सीखने पर नए सिरे से जोर के साथ साथ इस्कूल में पाठ्थे पुस्तकों में भी बदलाव होने चाहिए, सभी पाठ्थे पुस्तकों में रास्ट्री इस्तर पर महत्वपूर्ण मानी जाने वाली अवश्यक मूल सामगरी, चर्चा, विशलेशन, उधारन और अनुप्रियोग के साथ को सामिल करना 4.32 है, चात्रों को और सिक्षा व्यवस्ता पर पाठ्थे पुस्तक की कीमतों के बोज को कम करने के लिए इस तरह की गुणवत्ता की पाठ्थे पुस्तकों को नियूनतम संभव लागत उत्पादन मुद्रण की लागत पर मुहया करवाया जाएगा 4.33 है, पाठे क्रम और सिक्षा सास्तर में उप्युक्त परिवर्तनों के जरिये स्कूल बैग और पाठे पुस्तकों के बोज को परियाप्त रूप से कम करने के लिए NCRT, SCRT स्कूलों और सिक्षकों द्वारा ठोज प्रियास किया जाएगा विद्यार्तियों के लिए विकास के आकलन में आमूल चूप परिवर्तन 4.34 है, हमारी स्कूली सिक्षा प्रणाली की संस्कृती में आकलन के उदेश्य को योगात्मक जो मुख्य रूप से रट कर याद करने के कौसल को ही जासता है, से हटा कर नियमित रचनात्मक आकलन की और ले जाना हुगा, जो अधिक दक्षता आधारित है, हमारे विद्यार्तियों में सीखने और उनके विकास को बढ़ावा देता है। तरीके का प्रगति कार्ड बनेगा, यहाँ प्रगति कार्ड एक समग्र 360 डिग्री बहु आयामी कार्ड होगा, जिसमें प्रतेक विद्यार्ति के संग्यानात्मक, भावात्मक, साइको मोटर, डोमेन में विकास का बारिकी से किये गए विशिलेशन का विश्तरत विवरन व करती और परिणाम स्वरूप आज की कोचिंग संस्क्रती विशेश रूप से माध्यमिक विद्याला इस्तर पर बहुत नुक्षान कर रही है, इनके चलते विद्यार्ति अपनी कीमती समय सार्थक अधिगम के वजाए परिक्षाओं की तैयारी और अत्यधिक परिक्षा बोर्ड और प्रवेश परिक्षाओं की मौजूदा प्रणाली में सुधार किया जाएगा, वर्तमान मुल्यानकन प्रणाली की इन हानिकारक प्रभाओं को उलटने के लिए बोर्ड परिक्षाओं को समगर विकास को प्रोतसाहित करने के लिए फिर से डिजाइन किया जाए 4.38 है अधिक लचिलेपन विद्यारती के लिए चुनाओं के विकल्प और सर्वोत्तम दो प्रयास वाले आकलन जो मुख्य रूप से मुख्य छमताओं की ही जाज करते हैं सभी बोर्ड परिक्षाओं के लिए ततकाल महत्वपूर्ण सुधार के रूप में देखे जाने चाहिए इसी बीच बोर्ड अपनी बोर्ड परिक्षाओं के लिए अन्य समुचित मॉडल भी विक्सित कर सकते हैं ताकि कोचिंग संस्कृती और परिक्षा दबाओं को कम किया असेस्मेंट प्रस्तावित नया राश्ट्री आकलन केंद्र आदी और सिक्षकों के साथ परामर्ष के जरिये दिसा निर्देश तैयार किये जाएंगे ताकि 2022 सेक्षिनिक सत्र तक NCF 2021 के समनु रूप आकलन प्रणाली को पूरी तरह से बदला जा सके 4.40 है सभी विद्यालयों वर्षों के दवरान ना की केवल ग्रेट 10 एंड 12 के अंत में प्रगती को ट्रेक करने के लिए छात्रों, अभी भावकों, सिक्षकों, प्रंसिपलों के लाव के लिए और स्कूलों और पूरी स्कूली सिक्षा प्रणाली में सिक्षण अधिगम प्रकरियाओं में सुधार करने के उदेश से सभी विद्यार्तियों को एक उप्युक्त प्राधी करण द्वारा संचालित ग्रेट 3, 5, 8 में इस्कूल की परिक्षा देनी होगी 4.41 है M.H.R.D. के तहत एक मानक निर्धारक निकाय के रूप में एक राष्ट्री मुल्यानकन केंद्र परक इस्थापित किये जाने का प्रस्ताव है जो भारत के सभी मानिता प्राप्त स्कूल बोर्डों के लिए विद्यार्ति आकलन यो मुल्यानकन के लिए मानदंड, मानक और दिशानिर्देश बनाने जैसे कुछ मूल उद्देशों को पूरा करेगा 4.42 है विश्विद्याले प्रवेश परिक्षा के लिए सिधान्त समान होंगे राश्ट्रिय परिक्षण एजेंसी उच्चतर गुणवत्ता वाली सामान्य योगिता परिक्षा साथ ही विज्ञान मानवी की भासा कला और व्यवशाइक विश्यों में हर साल कम से कम दो बार विश्ष्ट सामान्य विश्य की परिक्षा लेने का काम करेगी 4.43 है प्रतेक विद्यारती में जर्मजात प्रतिभाएं होती हैं जिने खोजा जाना चाहिए उनका पोशन करना चाहिए उन्हें बढ़ावा देना चाहिए और उनका विकास करना चाहिए ये प्रतिभाएं अलग-अलग रूचियों, प्रस्ताओं और चमताओं के रूप में खुद को व्यक्त कर सकती हैं जो चात्र किसी दिये गए दाइरे में विसेश रूची और चमताओं को दिखाते हैं उन्हें उस दाइरे को सामन्न स्कूली पाठेक्रम से परे भी अध्यन करने के लिए प्रोचाहित किया जाना चाहिए 4.44 है शिक्षकों का उदेश्य चात्रों को पूरक समवर्धन सामगरी और मार्गदर्शन और प्रोचान देकर कक्षा में उनके सकल हितों और प्रतिभाओं को प्रोचाहित करना होगा विशाय केंदरित और प्रोजेक्ट आधारित, कलब और शरकल, स्कूल कॉम्पलेक्स जिलों और उससे आगे के इस्तरों पर अत्यधिक प्रोचाहित और समर्थित किये जाएंगे 4.45 है, देश भर में विभिन विश्यों में ओलम्पियाड और प्रतियोगिता को आयुजित किया जाएगा जिन में स्कूल से लेकर इस्थानी और रास्ट्री स्तर पर जरूरी समनवाइक के जरिये यह सुनिश्चित किया जाएगा कि सभी छात्र, सभी स्तरों पर जिन में उन्होंने कॉलिफाई किया है, उनमें भाग ले सके 4.46, एक बार जब इंटरनेट से जुड़े स्मार्टफोन या टेबलेट सभी घरों और या स्कूलों में उपलब्ध होंगे तो क्विज प्रतियोगिताओं आकलन समवर्धन सामागरी वाले ओनलाइन एप और साजा हित्तों के लिए ओनलाइन समुदाय विक्सित किये जाएंगे पांचवे टॉपिक में बात करते हैं सिक्षक की 5.1 है सिक्षक वास्तों में बच्चों के भविष्य को आकार देते हैं अतह हमारे राष्ट के भविष्य का भी निर्मान करते हैं इस नेक योगदान के कारण ही भारत में सिक्षक समाज के सबसे ज्यादा सम्मानित सदस्य थे और सिर्फ अच्छे सबसे अच्छे और विद दुद्वान ही सिक्षक बनते थे विद्यारतियों को निर्धारित ग्यान कौशल और नैतिक मूल्य प्रदान करने के लिए समाज सिक्षक या गुरुओं को अपने जरूरत की सभी चीजें प्रदान करता था अध्यापक सिक्षक की गुणवत्ता भरती पदिस्थापना सेव सरतें और सिक्षकों के अधिकारों के स्थिती वैसी नहीं है जैसी होनी चाहिए और इसके परिणाम स्वरूप सिक्षकों की गुणवत्ता और उत्साह वांचित मानकों का प्राप्त नहीं कर पाता है सिक्षकों के लिए उच्चितर दर्जा और उनके प्रती आदर और सम्मान के भाव को पुनर जीवित करना होगा ताकि सिक्षण व्यवसाय में बेहतर लोगों को सामिल करने हेतू उन्हें प्रेरित किया जा सकें हमारे छात्रों और हमारे राष्ट के लिए सर्वोत्तम संभव भविश्य सुनिश्चित करने के लिए सिक्षकों की प्रेणा और ससक्तिकरण की आविश्यक्ता है भरती और पदिश्थापना पर बात करते हैं 5.2 है उतकरष्ट विद्यारती ही विशेशकर ग्रामीड छेतर से सिक्षण पेसे में प्रिवेश कर पाएं या सुनिश्चित करने के लिए एक उतकरष्ट चार वर्षी एकिकरत बीएड कारिक्रम में अध्यन के लिए बड़ी संख्या में मेरिट आधारित चातरवत्ती देश भर में इस्थापित की जाएगी ग्रामीड शेत्रों में कुछ विसेश मेरिट आधारित छात्रवत्ती को स्थापित किया जाएगा जिसके तहत चार वर्सी बीएट डिग्री सफलता पूर्वक पूरा करने के बाद इस्थाने इलाकों में निश्चित रोजगार भी सामिल होगा 5.3 है सिक्षक और समुदाय के बीच संबंध बने और वह अपने समुदाय से जुड़ा रहे जिससे विद्यारतियों को रूल मॉडल और सेक्षिक वातावरन मिल सके इसे सुनिश्चित करने के लिए अत्यधिक सिक्षक इस्थानांतरण की हानिकारक प्रेक्टिस पर रोक द्वारा निर्धारित तरीके से इस्थानांतरण बहुत ही विशेश परिष्थितियों में किये जाएंगे इसके अलावा पारदर्शिता बनाय रखने के लिए इस्थानांतरण एक ओनलाइन सौप्ट्वेयर आधारित व्यवस्था के द्वारा किये जाएंगे 5.4 है शिक्षक पातरता परिक्षा TET सामग्री और सिक्षा सास्त्र दोनों के संदर्ब में बेहतर परिक्षन सामाग्री को विक्सित करने के लिए मजबूत किया जाएगा इस्कूल सिक्षा के सभी स्तरों बुनियादी, प्रारंभिक, मिडिल और माध्यमिक के सिक्षकों को सामिल करते हुए भी TET को विस्तरत किया जाएगा 5.4 है सभी विश्यों में सिक्षकों की परियाप्थ संख्या सुनिश्चित करने के लिए विसेश रूप से कला, सारिरिक सिक्षा, व्यवसाइक सिक्षा और भासाओं जैसे विश्यों में सिक्षकों को एक स्कूल या स्कूल कॉम्पलेक्स में भरती किया जा सकता है इसकूलों में सिक्षकों की साजिदारी को राज्य केंदर सासित प्रदेशों की सरकारों द्वारा अपनाई गई Grouping of School प्रारूप के अनुसार किया जा सकता है 5.6 है इस्कूलों इस्कूल कॉंपलेक्स को छात्रों को लाभानवित करने और इस्थानी अग्यान और विशेशग्यता को बढ़ावा देने के लिए विबिन विशियों जैसे पारंपरिक, इस्थानी कला, व्यवशाइक सिल्प, उद्धमिता, स्कृषी या कोई अन्य विश चाहित किया जाएगा. 5.7 है अगले दो दसकों में अपेक्षित विशेवार सिक्षकों की रिक्तियों का आकलन करने के लिए एक तक्निकी, आधारित, व्यवशाय, व्यापक सिक्षक आवशक्ता, आयोजन और भावी आवशक्ताओं के अनुमान का कार्य प्रतेक राज्य द्वारा आयोजित किया जाएगा. सेवाकाल के दोरान कारे संस्कृति और वातावरन. 5.8 है इसकूलों के काम के वातावरन और संस्कृतिक में अमूल चूल परिवर्तन करने का प्रात्मिक लक्ष सिक्षकों की छमताओं को अधिक्तम इस्तर तक बढ़ाना होगा ताकि वे अपना काम प्रभावी ढंक से कर सकें और यह सुनिश्चित हो सकें कि वे सिक्षकों, छात्रों, अभिभावकों, प्रधान ध्यापकों और अन्य सहयक कर्मचारियों के एक समाविशी शमुदाय का हिस्सा बन सकें जिनका एक कॉमन लक्ष यह सुनिश्चित करना होगा कि सभ्य और सुखद कार्य इस्थिती सुनिश्चित करने की होगी यह सुनिश्चित करने के लिए स्कूलों में परयाप्त और सुरक्षित, भौतिक संसाधन, सोचाले, सच्च पेयजल, सीखने के लिए सच्च और आकरशक इस्थान, बिजली, कंप्यूटिंग, उपकरन, इं संजीरो है, प्रभावशाली, स्कूली प्रसासन, संसाधनों की साजेदारी और समुदाय के निर्मान के लिए राज्य और संग राज्य छेत्र की सरकारे, स्कूल कॉंप्लेक्स या स्कूलों के वेग्यानिकी करन, स्कूलों तक पहुँच को कम किये बिना जैसे 29 सील प्रार अनि हित धारकों के साथ सहयोग से सिक्षक भी स्कूल और स्कूल कॉंप्लेक्स के प्रसासन में स्कूल प्रबंधन समिती, स्कूल कॉंप्लेक्स, प्रबंधन समिती के सदस्य के रूप में अधिक सामिल होंगे 5.12 है सिक्षकों का ज्यादातर समय गैर सिक्षण गतिविधियां करने में व्यतीत होने से रूकने के लिए सिक्षक को ऐसे कारे जो सिक्षण से सीधे संबंधित नहीं है उनको करने की अनुमती नहीं होगी विशेश रूप से सिक्षकों को जटिल प्रसासनिक कारे मध्यान भोजन से संबंधित कारे के लिए तरक संगत नियूनतम समय में अधिक समय में सामिल नहीं किया जाएगा जिससे वे पूरी तरह से सिक्षण अधिगम कारे में ध्यान दे स स्कूल में सीखने के लिए सकारात्मक वातावरण हो प्रधानाचारियों और सिक्षकों की अपेक्षित भूमिका में यह इसपस्ट रूप से सामिल होगा कि वे अपने स्कूलों में प्रभावी अधिगम और सभी हित धारकों के लाभार्त एक सम्वेदन सील और शमावेशी स संस्कृति का निर्मान करें 5.14 है सिक्षकों को पाठिक्रम और सिक्षन के उन पहलियों को चैनित करने के लिए ज्यादा स्वायत्ता दी जाएगी जिससे वे उन तरीकों से पढ़ा सकें जो उनकी कक्षाओं और समदाय के विद्यार्थियों के लिए अधिक प्रभावी हो 5.15 है सिक्षक को खुद में सुधार करने के लिए और पेसे से संबंधित आधुनिक विचार और नवाचार को सीखने के लिए सतत आउसर दिये जाएंगे इन्हें इस्थानिय छेत्रिय राज्य राश्ट्री और अंतर राश्ट्री कारेसालाओं के साथ-साथ ऑनलाइन सिक्षक विकास मॉड्यूल के रूप में कई तरीकों में पेस किया जाएगा 5.16 है स्कूल के प्रधानाचार और स्कूल कॉंप्लेक्स के प्रमुखों के लिए अपने लीडर्शिप और मेनेजमेंट कौसल को लगातार विक्सित करने के लिए एक समान मॉड्यूलर लीडर्शिप या मेनेजमेंट कारेसालाओं और ऑनलाइन विकास के आउसर होंगे ताकि वे अपनी सर्वत्तम प्रेक्टिस को एक दूसरे के साथ साजह कर सकें अब करियर मेनेजमेंट और प्रगती CMP 5.17 पढ़ते हैं उतक्रष्ट प्रदर्शन कर रहे सिक्षकों की पहचान की जानी चाहिए अच्छा कारे करने वाले और उन्हें पदोन्नती और वेतन व अतह एक सशक्त मेरिट आधारित कारे काल पदोन्नती और वेतन विवस्था का निर्धारन किया जाएगा जिसमें सिक्षकों का प्रतेक इस्तर बहु इस्तरी होगा जिस से बहतरियन सिक्षकों को प्रोथसान और पहचान मिलेगी 5.18 है इसके अलावा यह सुनिश्चित किया जाएगा कि करियर की व्रद्धी कारे काल पदोन्नती वेतन व्रद्धी आधी के संदर्भ में एक एकल स्कूल चरण यानि मूलभूत प्रारंभिक मिडल या माध्मिक के भीतर सिक्षकों के लिए उपलब्ध है और प्रारंभिक अवस्था से बाद के चरणों में सिक्षकों के लिए या इसके विप्रीत करियर की प्रगती से समंधित कोई प्रोथसाहन नहीं है यह इस तथ्य का समर्थन करने के लिए है कि स्कूली सिक्षा के सभी चरणों में उच्चतम गुणवत्ता वाले सिक्षकों की आवशकता होगी और किसी भी चरणों को किसी अन्य की तुलना में अधिक महत्पून नहीं माना जाएगा सभी चरणों को समान महत्त दिया जाएगा 5.19 है योग्यता के आधार पर सिक्षकों की वर्टिकल मॉबिलिटी भी सर्वस्रेश्ट होगी उतकरष्ट सिक्षक जिन्होंने लीडर्शिप और मेनेजमेंट के कौसलों को दर्साया होगा उनको समय के साथ प्रसिक्षित किया जाएगा जिससे वे आगे चलकर स्कूल कॉंपलेक्स बी आसी, सी आरसी, बी आई टी, डी आई ए टी के साथ साथ संबंदित सरकारी विभाग और मंत्राले में अकादमिक नित्रत कर सकें सिक्षकों के लिए व्यवशाइक मानक 5.20 है कारे काल, अवधी या वरिष्टता के बजाए सिर्फ निर्धारित मानकों के आधार पर पदोनती और वेतन व्रद्धी होगी अब आवधी नहीं बलकि अच्छे कारे के आधार पर वेतन व्रद्धी होगी या पदोनती होगी 2030 में राश्टी इस्तर पर व्यवशाइक मानकों की समिक्षा और संसोधन किया जाएगा और उसके बाद हर दस वर्षों में विवस्ता की गुडवत्ता का शक्त अनुभविक विसलेशन किया जाएगा विशिष्ट सिक्षक 5.21 इस्कूल सिक्षा के कुछ छेत्रों में अतिरिक्त विशिष्ट सिक्षकों की अति आवशक्ता है इन विशिष्ट आवशक्ताओं के कुछ उधारणों में मिडल और माधमिक इस्तर में विकलांग दिव्यांग बच्चों ऐसे छात्रों सहित जिनें सीखने में कठनाई लर्निंग डिसेबिलिटी होती है कि सिक्षण है तू विश्वियों का सिक्षण सामिल है इन सिक्षकों को सिर्फ विशे सिक्षण ग्यान और विशे संबंधित सिक्षण के उद्देश्यों की समझ ही नहीं बलकि विध्यारतियों की विशेश आवशक्ताओं को समझने के लिए उप्युक्त कौसल भी होने चाहिए शिक्षक सिक्षा का दृष्टिकोन 5.22 है यह मानते हुए कि सिक्षकों को उच्चेतर गुणवत्ता की सामगरी के साथ साथ सिक्षण सास्त्र में प्रशिक्षण की आवशकता होगी शिक्षक सिक्षा को धीरे धीरे वर्स 2030 तक बहु विश्यक कॉलेजों और विस्विद्यालयों में सामिल किया जाएगा 5.23 वर्स 2030 तक सिक्षण के लिए नियूनतम योग्यता चार वर्सी एकिकरत बीएड डिग्री होगी जिसमें विस्तरत ग्यान समगरी और अध्यापन समगरी से सिक्षण कराया जाएगा इसमें इस्थानी स्कूलों में चात्र सिक्षण के रूप में व्यवसाइक, अभ्यास, प्रसिक्षण भी सामिल होगा चार वर्सी एकिकरत बीएड डिग्री प्रदान करने वाले इनी बहु विश्यक संस्थानों के द्वारा ही दो वर्सी बीएड कारेकरम भी प्रदान किये जाएंगे और यह केवल उनके लिए आवशक होगा जो पहले से ही अन्य विश्यस्ट विश्यों में इस नातक की डिग प्राप्त कर चुके हैं 5.24 है सभी बी एड कारेकरमों में शिक्षण सास्त्र की जाची परखी तकनीकों के साथ-साथ हाल ही में सबसे नवीनतम तक्नीकों में प्रशिक्षण दिया जाएगा जिसमें बुनियादी साक्छर्था और संख्या ज्यान के सम्बंध में शिक्षण सास्त्र, बहुस्तरी शिक्षण और मुल्यांकन, दिव्यांग बच्चों को पढ़ाना, विसेश रूची या प्रतीभावाले बच्चों को सिक्षा कारक्रम BITE, DIET या स्वयम स्कूल परिसरों में भी उपलब्ध होंगे जिससे की स्थानी व्यवसाय ग्यान और कौसल जैसे स्थानी कलासंगीत, कृष्षी व्यवसाय, खेल, बढ़ेगिरी और अन्य व्यवसायक सिल्फ को बढ़ावा देने के उद्देश से प्रख्यात, इस्थानी वेक्तियों को स्कूलों या स्कूल परिसर में मास्टर प्रसिक्षक के रूप में पढ़ाने के लिए नियुक्त किया जाएगा 5.26 है बहु विश्यक कॉलेजों और विश्विद्यालयों में उन सिक्षकों को बीएड के बाद कुछ अलप अविधी के सर्टिफिकेट कोर्स भी व्यापक रूप से उपलब्द करवाए जाएंगे जो सिक्षण के विश्ष्ट छेत्रों जैसा की विशेश जरूरत वाले विध्यारतियों के सिक्षण या इस्कूली सिक्षा प्रणाली में नेत्रत्व और प्रबंधन के पदों पर या बुनियादी प्रारंबिक उच्चितर प्राथमिक और माध्यमिक इस्तर के बीच एक इस्तर से दूसरे स्तर में जाना चाहते हैं 5.27 है यह मानने है कि विसेश विश्यों के सिक्षण के लिए अंतररास्ट्री इस्तर पर अनेक सिक्षा विधियां हो सकती है N.C.E.R.T. विभिन विश्यों के सिक्षण की विविद विधियों का अध्यन सोध प्रलेखन और समेकन करेगा और सिफारिशें करेगा कि इन में से क्या सीख कर भारत में व्यवहार में लाया जा रही विधियों में सामिल किया जा सकता है 5.28 है NCFTE 2021 में व्यवसाइक सिक्षा के लिए अध्यापक सिक्षा पाठेचरिया की अपेक्षाओं को भी ध्यान में रखा जाएगा तत्पस्चात संसोधित NCF में परिवर्तन और अध्यापक सिक्षा की उभरती हुई अपेक्षाओं को दरसाते हुए NCFTE में प्रतेक पांस से दस वर्ष में संसोधन किया जाएगा 5.29 है अंतता अध्यापक सिक्षा प्रणाली की प्रमारिकता को पूर्णतया बनाये रखने के लिए देश में चलाये जा रहे अब मानक स्टेंड अलून अध्यापक सिक्षा संस्थानों के विरुध कड़ी कारवाई की जाएगी जिसमें यदि जर्रोत हो तो उन्हें समावेशी सिक्षा सभी के लिए अधिगम 6.1 है सिक्षा सामाजिक न्याय और समानता प्राप्त करने का एक मात्र और सबसे प्रभावी शाधन है समता मूलक और समावेशी सिक्षा ना सिर्फ स्वयम में एक आवशक लक्ष है बलकि समता मूलक और समावेशी समाज निर्मा हैं जिसमें प्रत्यक नागरिक को सपने संजोने विकास करने और रास्ट्र हित में योगदान करने का उसर उपलब्ध हो 6.2 है यद्धपी भारती सिक्षा प्रणाली और क्रमिक सरकारी नीतियों ने विद्यालेई सिक्षा व्यवस्था के सभी इस्तरों में लिंग और सामाजिक स्रेणियों के अंतरालों को कम करने की दिसा में लगातार प्रगति की है किन्तु असामानता आज भी देखी जा सकती ह विशेशकर माधमिक इस्तर पर हम सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित ऐसे समुहों को देख सकते हैं जो सिक्षा के छेतर में भूत काल से ही पीछे रहे हैं 6.2.1 है UDISE 2016-17 के आकड़ों के अनुसार प्राथमिक इस्तर पर लगभग 19.6% चात्र अनुसुचित जाती के हैं किन्तु उचितर माधमिक इस्तर पर यह प्रतिशत कम होकर 17.3 हो गया याने आगे बढ़कर बच्चे पढ़ाई छोड़ रहे हैं नामंकनों में ये गिरावट अनुसुचित जनजाती के चात्रों में 10.6% से 6.8% और दिव्यांग बच्चों में 1.1% से 0.25% के लिए अधिक गंभीर है इन में से प्रतेक स्रेणी में महिला चात्रों के लिए इन नामंकनों में और भी अधिक गिरावट है उच्चितर सिक्षा में नामंकन में गिरावट और भी अधिक है 6.2.2 है गुणवत्ता पूर्ण स्कूलों तक पहुच पाने में कमी गरीब सामाजिक रिती रिवाजों और प्रताओं और भासा सहित अनिक विभिन कारकों से अनुसुचित जातियों के बीच नामंकन और प्रती धारण की दरों पर हानिक कारक प्रभाव पड़ा है 6.23 है विभिन एतिहाशिक और भोगोलिक कारकों के कारण जनजाती समुदाय और अनुसुचित जनजातियों के बच्चे भी कई इस तरों पर प्रती कूल परिस्तितियों का सामना करते हैं 6.24 है इसकूल और उच्चितर सिक्षा में अलपसंख्यों का प्रतिनिदित भी अपेक्छा करत कम है यह नीती सभी अलपसंख्यक समुदायों और विशेश रूप से उन समुदायों के बच्चों की सिक्षा को बढ़ावा देने के लिए हस्त छेपों के महत्तों को स्विका करती है जिनका स्वेक्षिक रूप से प्रतिनिदित्व कम है 6.25 यह नीती विशेश आवशक्ताओं वाले बच्चों CWSN या दिव्यान बच्चों को किसी भी अन्य बच्चों के समान गुणवत्ता पूर्ण सिक्षा प्राप्त करने के समान औसर प्रदान करने के लिए सक् स्कूल सिक्षा में सामाजिक स्रेणी के अंतराल को कम करने पर ध्यान के इंद्रित करने के लिए अलग रणनीती तैयार की जाएगी जैसा कि निमलिखित उपभागों में उलिखित किया गया है ECCE Early Child Care and Education मूलभूत साक्षर्ता संख्या ग्यान और विद्याले तक पहुँच नामंकन उपस्थिती आदि से संबंदित समश्याएं वशिफारिसों जिनकी चर्चा अध्या एक से तीन में की गई है विशेश रूप से अल्प प्रतिनिधित्व वाले और लाभान वंचित समुहों के लिए महत्वपूर्ण वप्रासंगिक है अतहा S.E.D.G. के संदर्भ में अध्याए एक से तीन में दिये गए उपायों को द्रणता पूर्वक लागू किया जाएगा 6.4 है इसके अतिरिक्त लक्षित शात्रवत्ती माता पिता को अपने बच्चों को स्कूल भेजने के लिए प्रोथसाहित करने के लिए ससर्थ नगत हस्तानतरण परिवहन के लिए साइकल प्रदान करना आदी जैसी विभिन सफल नीतियों और योजनाओं चलाई गई हैं जिससे कुछ छेत्रों में SEDG की भागिदारी स्कूली सिख्चा प्रणाली में काफी बढ़ी है इन सफल नीतियों और योजनाओं को पूरा देश में और अधिक सुद्रड किया जाना चाहिए 6.5 है यह भी ध्यान में रखना आवशक होगा कि यह पता लगाए कि कौन से उपाए विसेश रूप से कुछ SEDG के लिए प्रभावी है उधारण के लिए साइकल प्रदान करना और स्कूल तक पहुँचने के लिए साइकल वा पैदल चलने वाले समूहों का आयोजन करना महिला चात्रों की बढ़ती भागिदारी के संदर्व में यह विसेश रूप से सक्तिसाली तरीके के रूप में उभरा है यहां तक कि कम दूरी वाले स्थानों पर भी सुरक्षा की द्रश्टी से और मातापिता को मिलने वाले सुरक्षा भाव के कारण यह काफी प्रभाव की तरीका रहा है सिक्स पॉइंट सिक्स है आकड़ों से पता चलता है कि कुछ भौगलिक छेत्र में SEDZ क्या है SEDZ सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित समू का काफी बड़ा अनुपात है इसके अलावा ऐसे भौगलिक इस्थान भी है जिनकी पहचान महत्वकांची जिल करता है सिक्स पॉइंट सेवन है हम देख सकते हैं कि अल्प प्रतिनिधितों वाले सभी समूहों में आधी संख्या महिलाओं की है दुर्भाग्यवस SEDZ के साथ होने वाले अन्याय का सामना औरों से ज्यादा इन समूहों की महिलाओं को करना पड़ता है 6.8 है इसके अलावा भारत सरकार सभी लड़कियों और साथ ही ट्रांसजेंडर छात्रों को गुणवत्ता पूर्ण और नियाय संगत सिक्चा प्रदान करने की दिशा में देश की छमता का विकाश करने हेतु एक जेंडर समावेशी निधी का गठन करेगी 6.9 है ऐसे इस्थान जहां विद्याले तक आने के लिए छात्रों को अधिक दूरी तै करनी पड़ती है वहां जवाहर नौदे विद्याले के इस्तर की तरज पर निसुल्क छात्रवाशों का निर्मान किया जाएगा विशेश कर ऐसे बच्चों के लिए जो सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित प्रश्ट भूमी से आते हैं इन छात्रवासों में सभी बच्चों विशेश कर लड़कियों की सुरक्षा की उप्यूक्त व्यवस्था की जाएगी 6.10 है ECCE में दिव्यांग बच्चों को सामिल करना और उनकी समान भागिदारी सुरिश्चित करना भी इस नीती को सर्वुच प्रात्मिकता होगी दिव्यांग बच्चों को प्रारंभिक इस्तर से उच्चितर इस्तर तक की सिक्षन प्रक्रियाओं में समिलित होने के लिए सक्षम बनाया जाएगा 6.11 है इसके लिए दिव्यांग बच्चों के एकिकरण को ध्यान में रखते हुए विद्याले व विद्याले परिशर की वित्ती मदत की द्रश्टी से सुष्पस्ट व कुशल प्रावधानों की विवस्था की जाएगी इसके साथ ही यह भी ध्यान दिया जाएगा कि विद्याले व व विद्याले परिशर में दिव्यांग बच्चों की आवेशक्ता से सम्मंधित प्रशिक्षण प्राप्त सिक्षकों की न्यूक्ती की जाए 6.12 है RPWD विकलांग वेक्तियों के अधिकार या राइट आफ पर्शन विद्डिसेबिलिटी अधिनियम 2016 के अनुसार मूल दिव्यांगता वाले बच्चों के पास नियमित या विसेश इसकूली सिक्षक का विकल्प होगा विसेश सिक्षकों के माध्यम से इस्थापित संसाधन केंद्र गंभीर अथवा एक से अधिक विसेश आविशक्ता वाले बच्चों के पुनर्वास व शिक्षा से सम्मंधित आविशक्ताओं में मदद करेंगे एवं साथ ही उच्चितर गुणवत्ता की सिक्षा घर में ही उपलब्ध कराने, होमिस्कूलिंग वक्कॉसल विक्षित करने की दिसा में उनके माता-पिता अभिभावकों को भी मदद करेंगे 6.13 है अधिकांसक अक्षाओं में ऐसे बच्चे होते हैं जिनमें सीखने की द्रश्टी से कुछ विशिष्ट अक्षमता होती है उन्हें निरंतर मदद की आवशक्ता होती है सोध इसपस्ट करते हैं कि ऐसे मामले में जितनी जल्दी मदद सुरू की जाती है आगे प्रगती की संभावना उतनी ही बेहतर नजर आती है 6.14 है विशिष्ट दिव्यांगता वाले बच्चेओं सीखने से संबंधित अक्षमता के साथ को कैसे बढ़ाया जाए इसके इससे संबंधित जागरुकता और ज्ञान को सभी सिक्षक प्रशिक्षणों का अनिवार हिस्सा होना चाहिए साथ ही लेंगिक समवेदन सीलता वा अलप प्रतिनिदित वाले समुहों के प्रती समवेदन सीलता विक्षित की जानी चाहिए जिससे उनकी प्रतिभागिता की स्थिती को बेहतर किया जा सके 6.15 है इसकूलों के वेकलपिक रूपों को अपनी परमपराओं और वेकलपिक सिक्षण सास्त्री अभ्यासों को सनरक्षित करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा इसके साथ साथ उन्हें अपने विश्यों सिक्षण छेत्रों व पाठिकरम को राश्ट्री पाठे चरिया के अनुरूप एकिकरत करने में साहिता प्रदान की जाएगी ताकि उच्चितर सिक्षा के छेत्रों में उनके विद्यारतियों की कम प्रतिभागिता को धीरे धीरे बढ़ाया जा सके 6.16 है SEDZ के अंतरगत और उपरवर्णित नीतीगत बिंदूओं के संदर्भ में अनुसुचित जाती और जनजातियों के सेक्षनिक विकास में असामानताओं को दूर करने पर विशिज ध्यान दिया जाएगा 6.17 है रक्षा मंतराले के तत्वधान में राज सरकारों को जनजाती बहुल प्रदेशनों सहित अपने माधमिक और उच्चतर माधमिक विद्यालयों में NCC विंग खोलने के लिए प्रोसाहित किया जाए इससे छात्रों की प्राकर्तिक प्रतिभा और अदुती छमता का उप्योग किया जा सकेगा जिससे वे रक्षा सेनाओं में सफल करियर के लिए प्रेरित होंगे 6.18 है SEDZ छात्र छात्राओं के लिए उपलब्द छात्रव्रति आवशर और योजनाओं में प्रति भाग करने की द्रश्टी से और समता को बढ़ाने के लिए कुछ सरली करत तरीके इस्थापित किये जाएंगे जैसे किसी ऐसी सकल एजेंसी या वेबसाइट के माध्यम से आवेदन लेना जो सभी विध्यारतियों तक इन योजनाओं छात्रवत्ती अथवा आवसरों की पहुँच सुनिश्चित करें और सिंगल विंडो प्रणाली के माध्यम से उनका आवेदन सुनिश्चित करें 6.19 है उप्रोक्त सभी नीतियों और उपाय सभी SEDZ के लिए पूर्ण समावेश और समता प्राप्त करने के लिए महत्वपूर्ण तो है किन्तु पर्याप्त नहीं इसके लिए विद्याले की संस्कृति में बदलाओ भी जरूरी है 6.20 है चात्रों को सिक्षकों और अन्य विद्याले कर्मियों जैसे प्रशिक्षित सामाजिक कार्यकरता और परामर्श दाता इत्यादी द्वारा लाई गई इस नई इसकूली संस्कृतिव पाठिक्रम में आयप परिवर्तनों के माध्यम से समेधन सील बनाया जाएगा अध्याज साथ पर चर्चा करते हैं इसकूल कॉंप्लेक्स कलस्टर के माध्यम से कुसल संसाधन और प्रभावी गवर्नेंस सेवन पॉइंट वन है अब समगरी सिक्षा योजना के तहत समाहित सर्व सिक्षा अभियान और देश भर के राजियों में होने वाले अन्य प्रयासों के द्वारा देश के हर बसाहट में प्रात्मिक स्कूलों की स्थापना ने प्रात्मिक स्कूलों में लगभग सारोभोमिक पहुँच को सुनिश्चित करने में तो मदद की है लेकिन इससे कई कम छात्र संख्या वाले स्कूल भी वजूद में आए हैं 7.2 है इन कम संख्या वाले स्कूलों के चलते सिक्षकों के नियोजन के साथ-साथ महत्वण भहतिक संसाधनों के उपलब्धता की द्रश्टी से अच्छे स्कूलों का संचालन जटेल होने के साथ-साथ व्यवहारिक नहीं है सिक्षकों को अक्सर एक साथ कई कक्षाएं पढ़ानी पढ़ती हैं और कई विश्यों को भी जिसमें वहाँ विश्य भी सामिल हो सकते हैं जिनमें उनकी पहले से कोई प्रस्ट भूमी नहीं है 7.3 है छोटे स्कूलों के अलगाव का भी सिक्षा और सिक्षन प्रक्रिया पर नकारात्मक प्रभाव परता है सिक्षक समुदायों और टीमों में सबसे अच्छा काम करते हैं और इसी प्रकार चात्र भी करते हैं छोटे स्कूल भी सासन और प्रबंधन के लिए एक प्रणाली गत चुनोती पेस करते हैं सेवन पॉइंट फोर है हालाकि स्कूलों का समेकन एक ऐसा विकल्प है जिस पर हमेशा चर्चा की जाती है इसे बहुत ही सोच समझ कर किया जाना चाहिए और केवल तभी किया जाना चाहिए जब यह सुनिश्चित कर लिया जाए कि इसकी पहुँच पर कोई प्रभाव ना पड़े 7.5 है इन चुनुतियों को राज केंदर सासित प्रदेश की सरकारों द्वारा 2025 तक स्कूलों के समुँ बनाने या उनकी संख्या को समुचित रूप देने के लिए नवीन प्रिक्रिया अपना कर समाधान किया जाएगा 7.6 है उप्रोक्त को पूरा करने के लिए एक संभावित तंत्र स्कूल परिशार नामक एक समुहन संरचना की स्थापना होगी जिसमें एक माधमिक विद्याले होगा जिसमें 5 से 10 किलोमीटर के दायरे में आंगनवारी केंदरों सहित अपने परोस में निचले ग्रेट की पेशकस करने वाले अन्य सभी विद्याले होगे 7.7 है इसकूल कॉम्पलेक्स कलस्टर बनने से और कॉम्पलेक्स में संसाधन के साजे उपियोग से दूसरे भी बहुत से लाब होगे जैसे दिव्यांग बच्चों के लिए बहतर सहियोग, ज्यादा विविध विशेपर आधारित विद्यारती कलब और स्कूल परिशर में अकादमे खेल कला सिल्फ आधारित कारिक्रमों का आयोजन, कला, संगीत, भाषा और सारीरिक सिक्षक के साजे उपियोग से कक्षा में वर्चूल कक्षाएं आयोजित करने के लिए ICT टूल्स के उपियोग सहित इन गतिविधियों का ज्यादा समावेश सामाजिक कार्यकरता और सलाहकारों, काउंसलर की मदद से विध्यारतियों के लिए बहतर सहियोग की उपलबधता और बहतर नामंकन उपस्थिती और उपलबधियों में सुधार और स्कूल कॉंपलेक्स प्रबंधन समीतियां केवल स्कूल प्रबंधन समीतियों के वज़ाए माध्यम से बहतर और मजबूत प्राइदे मिलेंगे 7.8 है इस्कूल कॉंप्लेक्स कलस्टर विवस्था से विद्यालों का गवर्नेंस भी सुद्रेगा और अधिक कुसल बनेगा पहले दी एस्कूल कॉंप्लेक्स कलस्टर के इस्तर पर अधिकार देगा जो एक अर्ध स्वायत एकाई के रूप में कारे करेगा 7.9 है इन complex cluster द्वारा दोनों दिर्ग कालिक और अल्पकालिक संदर्व में एक योजना बद्ध तरीके से काम करने की संस्कृति का विकास होगा स्कूल SMC की मदद से अपनी योजनाएं SDP बनाएंगे स्कूलों के प्लान के आधार पर स्कूल complex cluster विकास योजना SDP बनाएंगे 7.10 है निजी और सारवजनिक स्कूलों सहित सभी स्कूलों के बीच परसपर सहयोग और सकारात्मक तालमेल बढ़ाने के लिए देज भर में एक निजी और एक सारवजनिक विद्याले को परसपर संबद किया जाएगा जिससे ऐसे संबद स्कूल एक दूसरे से मिल सीख सकें और संभव हो तो एक दूसरे के संसाधनों से भी लाभानवित हो सकें सेवन पॉइंट वन वन है हर राज जिले को प्रोसाहित किया जाएगा कि वह बाल भवन इस्थापित करें जहां हर उम्र के बच्चे सप्ताह में एक या अधिक बार दारण के लिए सप्ताहं या में जा सकें और कला खेल और करियर संबंधी गती विदियों में भागीदारी कर सकें ऐसे बाल भवन जहां संभव हो सकते हैं बाल भवन के निर्मार पर भी जोर दिया गया है सेवन पॉइंट वन टू है इसकूल पूरे समुदाय के लिए सम्मान का और उत्सहों का स्थान होना चाहिए एक संस्थान के रूप में इसकूल की प्रतिष्ठा को पुनह स्थाफित करना चाहिए और इसकूल स्थापना दिवस जैसे महतपूर दिवस समुदाय के साथ मिलकर मनाये जाने चाहिए आप लेते हैं आठवा चेप्टर इसकूल सिक्षा के लिए मानक निर्धारन और प्रमानन इसकूली सिक्षा नियामक प्रनाली का लक्ष सेक्षिक परिणामों में लगातार सुधार करना होगा यह स्कूलों नवाचारों को सीमित दायरे में नहीं रखेगा या सिक्षकों प्रधानचारियों और विद्यार्तियों के उत्साह और हिम्मत में बाधा नहीं पहुंचाएगा 8.2 है वर्तमान में स्कूली सिक्षन प्रणाली में सारवजिनिक सिक्षा के प्रावधान समस्त सेक्षनिक संस्थानों के नियमन और नीतियों के निर्मान से सम्मंधित कारियों को एकल निकाय अर्थात स्कूल सिक्षा विभाग या इसके अंगों द्वारा संपन किया जाता ह जिसका परिणाम सक्ती के ससक्त केंद्रिकरण और हितों के टकराओ के रूप में सामने आता है। 8.3 है वरतमान नियामक विवस्था जहां एक तरफ लाव के लिए खोले गए अधिकतर फार्म प्रोफिट निजी इसकूलों द्वारा बड़े पैमाने पर हो रहे सिख्चा के विवसाई करण और अभिभावकों के आर्थिक सोशन पर नियंतरण नहीं कर सका है। वहीं दूसरी तरफ ये अक्सर ही अंजाने में सार्वजनिक हितों के लिए समर्पित निजी परुपकारी स्कूलों को हतोत ताहित करता है। 8.4 है सार्वजनिक सिख्चा प्रणाली एक जीवन्त लोकतांत्रिक समाज का आधार है और देश के लिए उच्चितम इस्तर के सेक्षनिक परिणामों को सामिल करने के लिए इसके संचालन के तरीके को परिवर्थित और सुद्रण करना अत्यंत आवशक है। इसके साथ ही निजी परुफकारी स्कूलों को भी एक महत्वपूर्ण और फायदेमंद भूमी का निभाने के लिए प्रोचसाहित और शक्षम किया जाना चाहिए। 8.5 है इसकूल सिक्षा प्रणाली से संबंधित जिम्मेदारियां और इसके विनिमय मयन से संबंधित द्रश्टिकोण के बारे में इस नीती के प्रमुख सिध्धान्त और खास सिफारिशें इस प्रकार है। 9.5 है इसकूल सिक्षा विभाग जो इसकूल सिक्षा में सर्वोच राज इस्तरी निकाय है सारवजनिक शिक्षा प्रणाली के निरंतर सुधार के लिए समग्र निगरानी और नीती निर्धारन के लिए जिम्मेदार होगा। 10.5 है संपूर्ण राजिक के सार्वजनिक विद्याली प्रणाली के सेवा प्रावधान और सेक्षिक संचालन की जिम्मेदारी इसकूल सिक्षा निदेशाले की होगी जिसमें DEO, BEO आदी भी सामिल हैं। 10.5 है प्री स्कूल सिक्षा निजी सार्वजनिक और परुपकारी सहित आवशक गुणवत्ता मानकों के अनुपालन को सुनिश्चित करने के लिए सिक्षा के सभी चरणों के लिए एक प्रभावी गुणवत्ता विनिमयन या मान्यता प्रणाली इस्थापित की स्कूल कुछ नियूनतम व्यवसाइक और गुणवत्ता पुन मानकों का पालन करते हैं राज्य केंद्र सासित प्रदेश राज्य विद्याले मानक प्राधिकरण नामक एक स्वतंत्र राज्य व्यापी निकाई की स्थापना करेंगे घर नमबर है राज्य में अकादमिक मानकों और पाठिकरम सहित सेक्षणिक मामले S-C-E-R-T जो N-C-E-R-T के साथ परामर्श और सहियोग के लिए नजदीक से जुड़ा होगा के नेतरत्व में होगा जो की एक संस्थान के रूप में सुद्रण किया जाएगा 8.6 है इसकूलों, संस्थानों, सिक्षकों, अधिकारियों, समुदायों और अन्यहित धारकों को ससक्त बनाने और इने संसाधनों से परिपूर्ण बनाने का काम करने वाली संस्कृती, संरचनाएं और व्यवस्थाएं इन सब की जवाब देही को भी सुनिश्चित करेगी इसकूलों को छोड़कर का मुल्यानकन और प्रमानन समान माबदंड, बेंच मारकों और प्रकिरियाओं के आधार पर किया जाएगा जो ऑनलाइन और आफलाइन सार्वजनिक प्रकटी करण और पारदर्सिता पर जोर देते हैं एट पॉइंट एट है इसकूल विनियमन प्रमानन और गवर्नेंस के लिए तय मानक विनियामक धाचे और सुगम प्रणाली की समिक्छा की जाएगी ताकि पिछले दसक में प्राप्त की गई सीख और अनुभवों के आधार पर सुधार किया जा सके एट पॉइंट नाइन है पबलिक स्कूल सिक्छा प्रणाली का उदेश उच्चितम गुणवत्ता वाली सिक्छा प्रणान करना होगा ताकि यह अपने बच्चों को सिक्छित करने के लिए जीवन के सभी छित्रों से माता पिता के लिए सबसे आकर्षक विकल्प बन जाए 8.10 है समय समय पर शमग्र प्रणाली की आवधिक जांच परताल के लिए छात्रों के सीखने के इस्तर का एक नमुना आधारित नेशनल अचीवमेंट सर्वे एने एस प्रस्तावित नए रास्टिय मुल्यानकन केंद्र परक द्वारा अन्य सरकारी निकायों जैसे की NCRT के स साथ उप्यूक्त सहीयों के साथ किया जाएगा जो अनेकों कारें जैसे डेटा विसलेशन के साथ-साथ मुल्यानकन प्रक्रियाओं में भी सहयता कर सकता है जैसे कि इस वर्स N.A.S. सर्वे हुआ था 8.11 है अन्त में स्कूलों में नामंकित बच्चों और किस्वरों को इस पूरी प्रक्रिया में नहीं भूलना चाहिए आखिरकार स्कूल प्रणाली उनके लिए डिजाइन की गई है ऐसे तंत्रों का विकास जो सभी छात्रों के लिए प्रभावी साम इक और सर्व विदित ह उच्चतर प्राथमिकता वाले होंगे तो यहां पर हम चैप्टर वन से एट तक स्कूल सिक्षा से संबंधित राश्ट्री सिक्षा नीती का सारांश का ध्यन कर चुके हैं तो यहां पर मैं आज का यहां वीडियो समाप्त करता हूं धन्यवाद